Hello guys, welcome to my channel autism and music. मैं हूं komalthakur, parenting and autistic child. और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी गाइस, जो भी Arnav के अर्लियर childhood में या जब Arnav का सिचुएशन बहुत ख़राब था, हम लोग उसे कंट्रोल नहीं कर पाते थे, हाइपर एक्टिविटी बहुत ज़्यादा था, तो किन किन सिचुएशंस का हमने सामना किया गाइस, क्या क्या problems होती थी, तो ये सब मैं आज डिस्कस करूंगी। और सबसे पहले मैं रीज़न इसका क्लियर करना चाहती हूँ कि ये वीडियो मैं आज क्यों बना रही हूँ गाइस। इससे पहले भी मैंने उसके अर्लियर childhood को डिस्कस किया है, लेकिन इतना डीपली मैंने ये चीज़ें नहीं बताई थी। बिकॉज़ क्यों नहीं बताई थी? बिकॉज़ मैं नहीं चाहती थी कि अगेन वही कि Arnav को फ्यूचर में कुछ प्रॉब्लम हो, तो लेकिन फिर भी आज मुझे लग रहा है कि डेफिनेटली ये चीज़ें शेयर करनी चाहिए कि हम लोग कैसी कैसी परेशानियां हमारे सामने आती थी, क्योंकि कुछ लोग कमेंट में ये चीज़ बार बार बोलते हैं और मुझे वो हर्ट होता है गाइस। हालांकि मैं जानती हूँ कि आप ये वाले जो कमेंट करते हो आप खुद फ्रस्ट्रेटेड हो गाइस। मैं आपका, आपकी जो मेंटल सिचुएशन है उस चीज़ को समझती हूँ, इसलिए मैं ज़्यादा रिएक्ट नहीं करती हूँ। मैं फिर भी पॉजिटिवली आपको मोटिवेट करने की कोशिश करती हूँ। इवन मेरे हस्बैंड भी ऐसे कमेंट पे ऐसे ही रिएक्ट करते हैं। लेकिन ये कमेंट में कई बार लोग ऐसा लिखते हैं कि मैम आप जो बोलते हो वो कहना आसान है लेकिन करना मुश्किल है गाइस। पता नहीं वो क्यों भूल जाते हैं कि मैं कोई साइकेट्रिस्ट नहीं हूँ, थेरेपिस्ट नहीं हूँ, मैं भी एक autism मदर हूँ। और जो कुछ मैं एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ गाइस, वो सब कुछ पास्ट में हम उन सिचुएशन से गुजरे हैं। तो जब भी आप ये वाली लाइन लिखते हो तो मतलब इट्स डीपली हर्ट, वो बहुत हर्ट करता है गाइस। तो आज इसीलिए मैं वो सब problems को थोड़ा शेयर करूंगी ताकि आपको बिलीव हो कि जिन सिचुएशन से आप गुजर रहे हो गाइस, सेम सिचुएशन हमारे सामने होती थी। तो क्या होता था गाइस, जब Arnav chota था तो कुछ कुछ चीज़ें मुझे याद हैं। मेन प्रॉब्लम अगर मैं आपको बोलूँ तो स्टार्टिंग में जो प्रॉब्लम था, था, था उसका, वो मेनली हाइपर एक्टिविटी का ही था और हाइपर एक्टिविटी बहुत ज़्यादा थी उसकी। तो इवन घर पे भी वो मतलब आप समझ लीजिए कि वो इस तरह से उसका हाइपर एक्टिविटी का लेवल था कि अगर मुझे, मैं फाइव मिनट्स तक भी उसको छोड़ के खुद नहाने नहीं जा पाती थी। तो मुझे क्या करना पड़ता था गाइस, उस टाइम पे मुझे थोड़े नेबर मेरे अच्छे थे, तो मतलब अगर मुझे नहाने भी जाना है या फाइव मिनट्स के लिए कहीं जाना है, बिकॉज डर लगता था, बिकॉज वो इतना हाइपर एक्टिविटी, हाइपर एक्टिव था कि डर लगता था कि कहीं खुद को नुकसान ना पहुंचा ले या घर में कोई चीज़ मतलब तोड़ ना दे या उसके ऊपर ना गिर जाए। तो मैं थोड़ी देर के लिए उसको अपने नेबर के पास छोड़ती थी, तो तब मैं थोड़ा अपना फ्रेश होती थी।
तो ये तक टाइम नहीं मिलता था। मैंने बहुत ट्राई किया उसको। उस टाइम पे सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या था गाइस, उस टाइम पे यूट्यूब नहीं था, कोई सोशल मीडिया इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं था, खुद हम लोग ही आ, सोशल मीडिया को यूज़ नहीं करते थे, तो इतना ज़्यादा नॉलेज खुद को ही नहीं था। मैं जस्ट टू इयर्स पहले ये यूट्यूब, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक पे ये ये सब कुछ मैंने मतलब स्टार्ट किया है। व्हाट्सएप भी तब स्टार्ट किया जब Arnav के स्कूल में जो मैसेजेस आते थे या ग्रुप बनते थे तब स्टार्ट किया, अदरवाइज़ मुझे कोई नॉलेज नहीं था इन चीज़ों का। तो आप सोचो आज अगर आज तो थोड़ी बहुत हेल्प आपको यूट्यूब से भी मिल जाती है, बिकॉज जब फ़ोन बच्चे के हाथ में आता है, अगर आपको बहुत ज़्यादा इमरजेंसी है तो बच्चा चुपचाप फ़ोन देखने बैठ जाता है, आप लोग थोड़ा सा श्योर हो जाते हो कि हाँ पोइम देख रहा है या फ़ोन देख रहा है। तो उस टाइम पे वो हेल्प भी नहीं होती थी। बड़ी मुश्किल से मेरे हस्बैंड ने लैपटॉप में दो तीन पोइम्स डाली उसमें, तो वो क्या करता था, मैं उसको दूर चेयर पे बिठाती थी, बिकॉज दो तीन बार उसने वो लैपटॉप भी ख़राब कर दिया। मतलब हर बार पाँच से दस हज़ार उस लैपटॉप को बार बार मतलब वो ख़राब कर देता था, उस बार बार उसको मतलब टच करने की कोशिश करेगा। और एक दिन तो मैंने उसको चेयर के बिल्कुल पीछे बिठा दिया और लैपटॉप मैंने बेड पे रख दिया, तो वो मतलब चेयर से गिर गया। तो मुझे वो नहाते नहाते आवाज़ आई और ज़ोर से रोने लगा और मुझे लगा कि कहीं पता नहीं क्या हो गया होगा, तो लेकिन सच में उसको हेड में यहाँ पे थोड़ा सा स्वेलिंग आ गई थी। तो वो उसके बाद मैंने वो चीज़ भी छोड़ दी और थोड़ा सा नेबर को मैंने रिक्वेस्ट किया, तो वो लोग थोड़ी देर हैंडल करते थे उसको। तो इस तरह से, लेकिन वो लोग भी परेशान हो जाते थे गाइस उसको हैंडल करने में, बहुत प्रॉब्लम होती थी। तो ये मैटर होता था। बाहर अगर अगर Arnav को आप लेके जाते हो तो Arnav मैक्सिमम टाइम मॉल में या पब्लिक में या ग्राउंड में ऐसी हरकतें कर देता था कि लोगों से चार बातें आपको सुनने को मिल ही जाती थी। तो कई बार तो इस तरह से सामने से रिस्पॉन्स आता था लोगों का कि मतलब आपका मन करेगा कि मैं अब अपने बच्चे को बाहर निकालूं ही ना। तो मेरे साथ भी ये चीज़ें होती थी गाइस, और डेफिनेटली मैं भी डर जाती थी। एक दो दिन के लिए मुझे भी लगता था कि नहीं, मैं नहीं हिम्मत कर पाऊँगी, नहीं जा पाऊँगी। लेकिन एक दो दिन उसको घर पे रखने के बाद फिर मेरे मन में ये चीज़ आती थी कि मैं सेल्फिश हो रही हूँ, वो ऑटिस्टिक है, उसमें उसकी तो कोई गलती नहीं है गाइस, डेफिनेटली किसी की भी गलती हो लेकिन उसकी तो कोई गलती नहीं है। उसको पार्क जाना अच्छा लगता है, लोगों के बीच में एंजॉय करना अच्छा लगता है, बट वही चीज़ थी कि उसको पता ही नहीं था कि पब्लिक प्लेस में कैसे रहना है, क्या रूल्स होते हैं, किसी को हर्ट नहीं करना है। मतलब जानबूझ के वो जो छोटे-छोटे बच्चे होते थे उनको धक्का दे देगा। अगर स्लाइड पे चढ़ रहा है तो उसको लाइन पे नहीं जाना है, एक दो बार उसने ऊपर स्लाइड से भी बच्चे को धक्का दिया है। तो ये सब problems हमारे साथ भी होती थी, लोगों से चार बातें हम लोगों को भी सुननी पड़ती थी। तो वहाँ पे क्या होता है गाइस, अगर हम लोग, मैं यहाँ पे ये बोलना चाहती हूँ गाइस कि लोगों को भी इतना नॉलेज कहाँ है autism का। वो तो ये सोचते हैं कि बच्चा शरारती है या माँ बाप उसको कुछ सिखा नहीं पा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं अगर हम लोग एक बच्चे को चार दीवारी के अंदर अगर हम लोग बंद कर देते हैं तो आप मुझे बताओ गाइज, उस टाइम आपके मन में क्या ख्याल आता है? उस टाइम आपके मन में ये चीज़ आती है कि चलो अभी रहने दो, हम अपने आप को एक्सक्यूज़ देते हैं जो कि मैंने भी दिए हैं। हम अपने आप को एक्सक्यूज़ देते हैं कि रहने दो, थोड़ा बड़ा होगा तब मैं स्टार्ट करूँगी, थोड़ा समझ जाएगा, थोड़ा अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी। तो ये बेट आप बिल्कुल मत कीजिए गाइज। एक नॉर्मल बच्चे को भी जो कि autistic नहीं है, उसको भी अगर आप चार दीवारी के अंदर रखोगे, उसको एक्सपोजर नहीं दोगे, तो वो भी एक autistic बच्चे की तरह ही बिहेव करेगा। दो साल आपने नहीं निकाला, तीन साल आपने नहीं निकाला, जब फोर्थ ईयर में आप निकालने की कोशिश करोगे ना तो फिर से आपको स्टार्टिंग से ही चलना पड़ेगा गाइस, और तब और भी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। अगर मैं Arnav का एग्जांपल लूँ गाइस, तो टेन ईयर के Arnav को अगर मैं वो एक्सपोजर नहीं देती, वो सारी प्रॉब्लम्स हम लोग नहीं झेलते, और Arnav को टेन ईयर में आके अभी मैं उसको एक्सपोजर देने का ट्राई करती कि हाँ अभी अंडरस्टैंडिंग आ गई है, तो क्या Arnav अभी जो है तो वैसा बिहेव कर पाता? वो उसने वो सब कुछ हमारे साथ झेला है, सीखा है, धीरे धीरे अंडरस्टैंडिंग बढ़ी है, तभी वो इस लेवल पे आया है गाइस। बिना आप ये बिल्कुल मत सोचो कि स्टार्टिंग में हम लोग उसको बंद रखेंगे और बाद में जब बड़ा होगा तब हम उसको समझाने की कोशिश करेंगे। एक तो एज के साथ ये बच्चे स्टबन होना स्टार्ट हो जाते हैं, उसके बाद आप जितना मर्जी कोशिश कर लो नहीं सीख पाते हैं, बहुत प्रॉब्लम आती है। तो आज मैं आपको, आज मैं ये जो थोड़ी बातें शेयर कर रही हूँ, आज मैं थोड़ा कॉन्फिडेंट फील करती हूँ, बिकॉज उस टाइम पे जो कुछ भी होता था, यही कॉलोनी में हम लोग स्टार्टिंग से रहते आए हैं गाइज, और बहुत सारे लोगों ने Arnav को स्टार्टिंग से देखा है। तो अब जो Arnav उस टाइम पे करता था सब भूल गए उस चीज़ को। प्रेजेंट में Arnav की वही इमेज है जो अभी है। तो मैं यही बोलना चाहती हूँ गाइज कि ये चीज़ें अपने दिमाग से निकाल दो गाइज। छोटा बच्चा है, जितना मर्जी शरारतें कर ले, कुछ भी कर ले, या लोग आपको बोलते भी हैं तब भी वो इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है जितना जब एक सात आठ साल का बच्चा या नाइन ईयर का वो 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 सब बिहेवियर अगर पार्क में जाके करेगा, एक बड़ा बच्चा टेन ईयर का, एट नाइन ईयर का पार्क में जाके धक्के देगा, मतलब या हिटिंग करेगा या कुछ भी प्रॉब्लम करता है, तो वो ज़्यादा दिखता है गाइस, और उसको लोग बर्दाश्त भी नहीं करते हैं। छोटा बच्चा है तो फिर भी थोड़ा बहुत बोल के वो लोग निकल जाते हैं उस चीज़ के लिए। तो एक तो ये पॉइंट है, बिल्कुल मत सोचो कि बड़े होके हम लोग करेंगे तब जाके मतलब ये सब कुछ जो है वो हमारे लिए इजी हो जाएगा। आप जब भी स्टार्ट करो, चाहे छोटा है तब स्टार्ट करो, बड़ा है तब स्टार्ट करो, स्टार्टिंग में आपको प्रॉब्लम आने ही वाली है। और डेफिनेटली जैसे जैसे आप रेगुलर ट्रेनिंग देते हो तो अंडरस्टैंडिंग भी आती है।
और सबसे ज़्यादा होता है गाइस अर्न जो ऑटिस्टिक बच्चे होते हैं, मैंने देखा है वो अपने एक्सपीरियंस से बहुत ज़्यादा सीखते हैं। तो अगर मैं Arnav की साइकिलिंग की बात करूँ तो स्टार्टिंग में मुझे भी ये चीज़ किसी ने बताया कि साइकिलिंग से या वॉकिंग से, रनिंग से जो हाइपर एक्टिविटी है थोड़ा सा कंट्रोल हो जाती है, बिकॉज़ उससे पहले मैंने मेडिसिन भी ट्राई कर लिया था गाइस। एक दो महीने के लिए मेडिसिन भी ट्राई किया था, कोई इफेक्ट नहीं पड़ा था उसका। तो एंड में मेरे पास यही ऑप्शन बच गई थी आ, मतलब फिज़िकल एक्सरसाइजेस। तो बड़ी मुश्किल के साथ मैंने Arnav को साइकिलिंग सिखाई, पैडल मारना सिखाया, और जब Arnav सीख गया तो वो रोड पे ऐसे भाग रहा है कि मैं उसको पकड़ ही नहीं पा रही हूँ, उसको समझ में ही नहीं आ रहा है कि स्लो चलाना है। तो एक दो बार तो ये चीज़ें भी हुई कि वो बिल्कुल भाग गया और आगे से सामने से गाड़ी आई है तो मैं दूर से पीछे रह के ही गाड़ी वाले को थोड़ा सा इशारा करती थी कि आप रुक जाओ, बिकॉज मुझे Arnav का भरोसा नहीं होता था। और सम टाइम्स वो गाड़ी के आगे भी आ गया और सामने वाले से मुझे फिर सुनना पड़ा उस चीज़ के लिए। तो मैं बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट हुई उस चीज़ के लिए कि इतनी मुश्किल से मैंने उसे साइकिल चलाना सिखाया, लेकिन अभी उसे ये पता नहीं चल रहा है कि रोड पे साइकिल कैसे चलानी है। बहुत ज़्यादा उसको मैंने इंस्ट्रक्शंस दी कि Arnav वाइट लाइन के साथ, मुझे पता था कि उसको कलर कॉन्सेप्ट पता है, तो मैंने सोचा कि शायद वाइट लाइन बोलूँगी तो वो उसके साथ साथ चलना स्टार्ट करेगा। तो धीरे धीरे चार पाँच महीने के बाद वो उस इंस्ट्रक्शन को बार बार बोलने के बाद बाद वो समझा उस इंस्ट्रक्शन को। और एक दो बार जैसे ही वो गाइस गाड़ी के सामने आया तो उसको एकदम से डर लग गया कि गाड़ी मेरे ऊपर चढ़ जाएगी। और एक दो बार जैसे ये बैड एक्सपीरियंसेस उसको हुए तो उसके बाद उसने थोड़ा सा खुद को कंट्रोल करना शुरू किया। मेरे बोलने से वो कंट्रोल नहीं हो रहा था, लेकिन लाइव जब उसको डर लगा, उसको वो चीज़ समझ में आ गई कि गाड़ी मेरे ऊपर चढ़ सकती है, तो उसके बाद उसने रोड के साइड साइड पे चलना स्टार्ट किया। और आज आप देखोगे कि Arnav जैसे ही गाड़ी का हॉर्न पीछे से बजे या आगे से बजे बजे वो उसको डर बैठ गया है उसके दिमाग में। वो एकदम से फाइंड आउट करने की कोशिश करता है कि हॉर्न किस डायरेक्शन से आ रहा है, और वो अपने सेफ्टी के लिए बिल्कुल रोड के बिल्कुल साइड में घुस जाता है जहां तक वो एक्सट्रीम में जा सकता है। तो यहाँ पे देखो आप कि फिर उसके बाद उसको सब समझ में आ गया, अब अपने आप सेफ्टी करता है। इवन मतलब आ, मेरे हस्बैंड को ये चीज़ पता नहीं थी, तो रात को वॉकिंग करते टाइम मैंने बोला कि चलो आज Arnav साइकिल पे चलेगा, हम वॉकिंग पे कर, आ, जाएंगे। तो हाँ बेटा पी लो, हाँ। तो वो घबरा रहे थे, जैसे ही Arnav रोड पे गाड़ी चला रहा था वो घबरा रहे थे कि तुम इसको फ्री कैसे छोड़ रही हो, ये कैसे चल रहा है फास्ट फास्ट, आगे से गाड़ी आएगी ये आएगी। और मैंने उनको इत्मीनान से बोला कि प्लीज़ थोड़ा देर रुक जाओ और Arnav पे भरोसा करो और उसके गुरु पे भरोसा करो। तो उन्होंने अपनी आँखों से जब लाइव ये चीज़ें देखी तो उनके होश उड़ गए कि वो कैसे मैनेज कर रहा है, उसको कैसे पता चल रहा है कि गाड़ी पीछे से आ रही है, आगे से आ रही है। तो मतलब उनको, उनके लिए भी वो बिलीव करना बहुत मुश्किल था कि Arnav अपनी सेफ्टी को कैसे इंश्योर कर रहा है। तो उन्होंने कभी ये चीज़ मतलब वो हमेशा वो खुद डरते थे उसको साइकिल पे ले जाने के लिए रोड पे, तो उन्होंने कभी ये चीज़ एक्सपेक्ट नहीं की थी। और आज Arnav रोड पे भी बहुत अच्छे से साइकिल चलाता है। तो सेम मैंने पहले भी ये चीज़ आपको बोली है, पार्क में भी उसके साथ जब बैड एक्सपीरियंसेस होते थे लोग, मैं क्या करती थी गाइस, बीच बीच में मैं उसको खुला छोड़ देती थी और बिल्कुल साइड में चली जाती थी कि ताकि लोग जो हैं वो नेचुरली रिएक्ट कर सकें, वो उस हिसाब से रिएक्ट ना करें कि इसकी मदर साथ में है। समटाइम दूसरे बच्चे भी अगर Arnav उनको परेशान कर रहा है तो वो देख लेते हैं मदर साथ में है, तो वो नेचुरली रिएक्ट नहीं करते हैं। तो मैं बिल्कुल साइड में हो जाती थी देखने के लिए कि वो कितना समझ रहा है। तो समटाइम्स उसको दूसरे बच्चों से भी ज़ोर से डांट मिलती, या समटाइम उसको पढ़ भी जाती, और समटाइम्स उसको जो ओल्ड मतलब जो भी दादा दादी अपने छोटे बच्चों को लेके आते हैं तो वो तो बहुत बुरी तरह से डांटते हैं, बहुत मतलब डेंजरस वॉइस में डांटते हैं। तो ये डांट खा खा के खा खा के उसके दिमाग में वो चीज़ फिर बैठने लगी कि हाँ ये ये वाला बिहेवियर जो है वो मुझे नहीं करना है। या समटाइम्स वो किसी छोटे बच्चे का बॉल उठाता तो छोटा बच्चा बहुत बुरे तरीके से रोने लग जाता, उसके पेरेंट्स उसको रिएक्ट करते, तो वो चीज़ें उसको समझ में आने लगी फिर। तो जैसे ही सेम स्लाइड पे उसने अगर किसी को धक्का दिया तो ऑब्वियसली बाकी पेरेंट तो रिएक्ट करेंगे। तो वो थोड़ा सा गाइस फिर उसके बाद अपने आप उनके नेचुरल एक्सपीरियंस से ये बच्चे सब कुछ सीखते हैं। Because उस टाइम पे Arnav के पास लैंग्वेज तो था नहीं कि मैं उसको घर पे लेक्चर देती और वो समझ आता और वो चीज़ें नहीं करता। और मुझे भी ये चीज़ पता चल गई थी कि उसको जितना नेचुरल ट्रीटमेंट मिलेगा उतना ही ज़्यादा वो सुधरेगा। तो आज कम से कम हम लोग, Arnav नॉइस मत करो, आज Arnav कम से कम इस लेवल पे तो है गाइस कि हम लोग उसको कहीं पब्लिक प्लेस पे ले जा सकते हैं और उसकी कंपनी हम लोग एंजॉय करते हैं और बिल्कुल कंफर्ट से हम लोग थोड़ा घूम सकते हैं। तो ये सब चीज़ों से आप नहीं निकलोगे, ये सब चीज़ें करना बहुत ज़रूरी है गाइस। वेट मत करो। बहुत सारे ये लोग ये पूछते हैं कि क्या मैम एज के साथ अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है, तो उस कमेंट का आप गलत मतलब मत लो। वो अंडरस्टैंडिंग तभी इंक्रीज होगी जब आप पीछे से जो इनिशियल बोलते हैं ना कि एक इनिशियल स्टेप है वो आपको उठाना पड़ेगा, तब जाके वो धीरे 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 जैसे पहले चीज़ों को सिखाने में या समझाने में आपको ज़्यादा टाइम लगता था तो आगे आगे जो है वो टाइमिंग कम होती जाती है और बच्चे को मतलब एटलीस्ट एक कॉन्सेप्ट बैठ जाता है दिमाग में। पहले तो वो कॉन्सेप्ट भी नहीं होता है कि मतलब डूज और डोंट का कॉन्सेप्ट होता ही नहीं है कि कौन सी चीज़ें करनी है और कौन सी चीज़ें नहीं करनी है, ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल भी नहीं होता है। तो वो कॉन्सेप्ट तो आपको बिठाना होता है ना दिमाग में। फिर बच्चा जो है वो बाद में मतलब बिल्कुल मतलब आपको कम एफर्ट करने पड़ेंगे और बच्चा जो है वो बहुत जल्दी उन चीज़ों को सीखते जाता है, सीखते जाता है। अगर अब Arnav मैं की बात करूँ, अगर वो गलती से कुछ कर देता है ऐसा जिसका उसको नॉलेज नहीं है और सामने से तो एक्चुअली क्या होता है कि वो खुद ही डर जाता है कि ये मैंने क्या कर दिया, उसको दिमाग में फील जाता है कि मैंने गलत कर दिया, तो मतलब खुद ही डर जाता है और एकदम से बोलने लगता है सॉरी सॉरी सॉरी, नहीं करूँगा नहीं करूँगा। समटाइम्स तो कुछ भी नहीं हुआ रहता है लेकिन फिर भी वो ऐसे ही डर जाता है कि नहीं कुछ गलत तो नहीं हो गया। तो ये चीज़ दिमाग में डालनी पड़ती है गाइस। तो स्कूलिंग का जो शौक़ था वो भी मेरे लिए बहुत बुरा था गाइस। जैसे ही हाइपर एक्टिव तो इतना ज़्यादा था तो मुझे लगा कि मुझे थोड़ा सा ये हिम्मत थी गाइस कि मैंने उसको राइटिंग सिखा दी है तो शायद वो स्कूल में इत, मुझे इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन वो मेरी उम्मीद भी ख़त्म हो गई बिकॉज़ स्कूल में तो उसने बहुत ही जो स्टार्टिंग के टू थ्री इयर्स हैं मतलब सिवियर हाइपर एक्टिविटी उसने शो किया वहाँ पे। तो वो तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है कि कितना कुछ सुनना पड़ता है टीचर्स से, बहुत ज़्यादा मतलब आप कितना कुछ किस हद तक वो मेंटल स्ट्रेस जाता है। उससे भी कहीं ज़्यादा मेंटल स्ट्रेस ये था कि मैं कंफर्टेबल नहीं हो पा रही थी इतने छोटे-छोटे बच्चों के बीच में Arnav के साथ बैठने में। तो वो जो फेज़ था मेरे लिए आई थिंक सबसे ज़्यादा स्ट्रेस वाला था वो। तो इवन बीच में मैंने बोला भी था आप लोगों को कि मैं बिल्कुल गिव अप करने वाली थी बिकॉज़ मेरे बस में वो बिल्कुल भी चीज़ नहीं आ रही थी। मेरे लिए वहाँ पे दो ढाई घंटे छोटे-छोटे बच्चों के बीच में बैठना बहुत मुश्किल होता था बिकॉज़ मेरी प्रेजेंस में भी मैं Arnav को हैंडल नहीं कर पाती थी। तो मुझे ऐसा फील होता था कि मैं बैठी हूँ, टीचर है, उसके बाद भी Arnav कंट्रोल नहीं हो रहा है, तो इतना ज़्यादा डिमोटिवेशन हो रही थी कि मुझे एक टाइम पे ऐसा लगा कि सब बेकार ही है, छोड़ दो। तो धीरे धीरे जैसे क्लास में ही मेरा थोड़ा इमोशनल हो जाता था, रोना धोना थोड़ा सा हो जाता था, मतलब निकल जाते थे आंसू। यार आप अपनी सिचुएशन के सामने, अपनी आंखों के सामने ये सिचुएशन देख रहे हो कि मदर हो के मैं हैंडल नहीं कर पा रही हूँ, तो टीचर को मैं कैसे बोलूँ कि मेरे बच्चे को हैंडल करो। तो थोड़ा सा फिर टीचर थोड़ा इमोशनल सपोर्ट मुझे देते गए और मतलब धीरे धीरे जो है वो मेरी हिम्मत बढ़ी। तो एक दो साल तो बिल्कुल भी इम्प्रूवमेंट नहीं था। तो दो ढाई साल के बाद थोड़ा स्कूल में भी जो एटलीस्ट वो मेरे साथ चुपचाप बैठ के सब कुछ करने लगा, तो फिर थोड़ा सा मेरा हौसला बढ़ गया कि नहीं मेरी प्रेजेंस से कुछ तो इम्प्रूवमेंट उसमें आ रही है। तो तब थोड़ा मेरे लिए ईजी हो गया, अदरवाइज स्टार्टिंग में बिल्कुल भी ईजी नहीं था गाइस। तो मैं ये बोलती हूँ गाइस कि जो आपके साथ अभी हो रहा है, आपके बच्चे तीन साल के, चार साल के, पाँच साल के हैं, हिटिंग बिहेवियर करते हैं या कुछ भी पार्क में अजीबो-गरीब हरकतें करते हैं, बहुत कुछ है सुनाने को गाइस। एक वीडियो में मैं शायद सुना ही ना पाऊँ कि क्या-क्या होता था हमारे साथ। सिस्टर की मैरिज में मतलब जब ये चार साल, पाँच साल का तो मेरी सिस्टर की मैरिज थी। तो उसने मुझे इतना परेशान किया, इतना परेशान किया कि मैं बैठ के मतलब उसको मैरिज से मतलब अपने घर पे वापस मम्मी के घर पे आ गई और बैठ के रोने लगी ज़ोर ज़ोर से कि मतलब क्या हो रहा है और इतने लोगों के बीच में और लोग हंस भी रहे थे इसकी एक्टिविटीज़ को देख के। मतलब आप सोचो सब खाना खाने बैठे हैं, उधर लाइन में खाना बैठ खाते हैं नीचे बैठ के और ये महाराज जाके उधर गए और आ, मतलब वहीं पे उसने वो सुसु कर दिया। उसको पता ही नहीं लगा कि टॉयलेट कहाँ है क्या नहीं है और उसको उस टाइम हम लोग सिखाते थे कि सुसु गटर में करना है, बाहर करना है, तो अंदर से वो तो निकल आया लेकिन बरामदे में जो लोग खाना खा रहे थे उसको वो चीज़ दिमाग में नहीं गई और वहीं साइड पे सबके सामने कर दिया और सब लोग हंसने लगे। और मेरे लिए इतना emberesing था उस टाइम पे कि पूछो मत। कोई भी घर पे आता, कोई भी कोई भी गेस्ट घर पे आता तो उसको कोई मतलब नहीं है, वो सीधा उसकी बॉडी पे चढ़ जाता था। कोई भी आएगा, वो चाहे वो हमारा नोन है अननोन है, उसको वो चीज़ समझ में ही नहीं आती थी कि किसके साथ ज़्यादा फ्रैंक होना है और किसके साथ नहीं होना है। कोई भी है वो पूरा मतलब ऐसे कंधे पे चढ़ जाएगा, कोई भी आएगा चढ़ जाएगा। या घर पे हम लोग हैं, अगर हम लोग थोड़ा टीवी देखने बैठे हैं तो भी वो मेरी बॉडी के ऊपर ही कूदता रहता था। कभी कभी मैं इतना इरिटेट हो जाती थी कि मैं चुपचाप अंधेरा, इसके पापा लाइट ऑफ करते थे और मैं गायब हो जाती थी, लेकिन बर्दाश्त नहीं होता था वो। आप बैठे हो पूरा दिन, आप थके हो, फिर ये बच्चा मतलब आपकी बॉडी के ऊपर कूद रहा है, तो किस तरह से हालात मतलब झेलना मुश्किल हो जाता था वो सब कुछ। आज तो हम लोग उसको अगर वो थोड़ा फ्रैंक ज़्यादा होने की कोशिश करता है तो एक बार हम लोग बोलते हैं कि Arnav टच नहीं करना है, चुपचाप बैठो, वो समझ जाता है, वो साइड में हट जाता है अभी। लेकिन उस टाइम वो चीज़ें पॉसिबल नहीं थी हमारे लिए। तो मैं बोलती हूँ कि जो आपके साथ हो रहा हुआ है वो सब हमारे साथ हुआ है गाइस। कुछ चीज़ें तो शायद मेरे दिमाग से अभी भूल भी गई होंगी, मतलब बहुत कुछ, बहुत प्रॉब्लम होती थी। और सुकून की बात करूं मैं अगर आपको गाइस, तो जब Arnav का थेरेपी स्टार्ट हुआ तो एक साल के बाद, वैसे तो मुझे अंदर ही बैठना पड़ता था उसके साथ में, तो मतलब एक डेढ़ आई थिंक एक साल के बाद जो थेरेपिस्ट थी वो मैनेज कर लेती थी। थैंक गॉड कि वो Arnav को अकेले मैनेज कर लेती थी, तो हम लोगों को थोड़ा सा टाइम मिल जाता था। मेरे हस्बैंड भी घर नहीं जाते थे उस टाइम पे, कि पहले वो घर चले जाते थे सीधा और मैं थेरेपी से आती थी, तो वो सीधा आ जाते थे उधर कि कहीं हम लोगों को थोड़ा सा टाइम स्पेंड करने के लिए मिल जाएगा। एक घंटा Arnav अंदर थेरेपिस्ट के साथ रहता था तो हम लोग चैन की सांस लेते थे और वहीं साथ में गार्डन था, वॉकिंग करते थे, इतना सुकून मिलता था, भूल ही गए थे हम लोग कि हम खुद के लिए टाइम होता ही नहीं था। और हम लोग उस एक घंटे को मतलब ऐसे जीते थे, पता नहीं हम लोगों को कौन सा मतलब कैसी ज़िंदगी मतलब मिल गई है, क्या गिफ्ट मिल गया है। तो बहुत अच्छा लगता उस टाइम पे। खुद की लाइफ पूरी तरफ़ से ख़त्म हो जाती थी गाइस। थेरेपी है, स्कूल के झंझट हैं, घर पे उसको सिखाना है, पूरा दिन आपको टाइम ही नहीं है हस्बैंड वाइफ को। तो मतलब धीरे धीरे हम लोगों को वो चीज़ें अच्छी लगने लगी। जैसे ही Arnav एक घंटा अंदर रहता तो हम लोगों को मतलब अकेले टाइम बिताना थोड़ा अच्छा लगा। तो धीरे धीरे हमारे माइंड में वो चीज़ आई कि हम लोगों को थोड़ा सा जो आउटिंग है उसको बढ़ाना चाहिए ताकि हम लोग अच्छा फील करें। प्रॉब्लम ये होता है कि अगर हम खुद अच्छा फील नहीं कर रहे हैं, खुद हम लोग स्ट्रेस में हैं गाइस, तो ऑब्वियसली वो गुस्सा बच्चे पर तो उतरता ही है, तो उससे सिचुएशन और ख़राब हो जाती है। तो तब ये बात समझ में आई कि थोड़ा सा खुद को रिलैक्स करने की ज़रूरत है, तभी हम लोग जी पाएंगे, अदरवाइज़ जीना भी बहुत मुश्किल है, डेली लाइफ निकालना बहुत मुश्किल हो जाती थी। तो धीरे धीरे हम लोगों ने फिर अपना आउटिंग जो है उसको बढ़ा दिया। एवरी सैटरडे संडे हम लोग अपना स्ट्रेस निकालने के लिए हम लोग बाहर निकल जाते थे, घर पे हम लोग रहते ही नहीं थे। तो धीरे धीरे फिर अच्छा होने लगा, Arnav को और ज़्यादा एक्सपोजर मिलने लगा, तो सोशलाइजेशन उसमें और अच्छे से बढ़ने लगी। धीरे धीरे वो मैसेज हम लोगों को गया कि जब जितना ज़्यादा हम लोग उसको आउटिंग कर रहे हैं तो Arnav जो है वो ज़्यादा सीख रहा है और उसको भी थोड़ा सा वो रिलैक्स और इन्जॉय उसका ज़्यादा हो जाता था, तो वो भी फिर कूल रहने लगा थोड़ा थोड़ा। तो I think future में ऐसा कमेंट नहीं आएगा गाइस, और आप समझ गए होंगे कि सबका सिचुएशन सेम ही है, स्टार्टिंग में सबको प्रॉब्लम हो रही है और सोल्यूशन एक ही है कि आपको बच्चे को घर में बंद करने का तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। इस एक्सक्यूज़ को तो अपने दिमाग को दो ही मत। कहीं से भी स्टार्टिंग करो, स्टार्टिंग वैसी ही होने वाली है जैसे जैसे अभी सोच रहे हो, अभी क्विट करने का सोच रहे हो ना, कहीं से भी स्टार्टिंग करो ऐसी ही होने वाली है। बस फ़ायदा इतना है कि जो स्टार्टिंग आप अगर छोटी एज में करते हो तो उस टाइम पे लोग भूल जाएंगे, लोग भी इतना ज़्यादा मतलब छोटा बच्चा है करके छोड़ देते हैं। और स्टार्टिंग अगर बड़ी एज में करोगे तो I think आप आइडिया लगा ही सकते हो कि एक आठ नौ साल के बच्चे को अगर फिर आप एक्सपोजर देने की कोशिश करते हो, हालांकि तब भी तब भी जो इम्प्रूवमेंट है वो चांस हैं, लेकिन तब आप एम्बेरस ज़्यादा होगे। प्रॉब्लम ये है, तब आपका स्ट्रेस और डबल ट्रिपल होगा, because बड़े बच्चे को मैनेज करना और भी ज़्यादा मुश्किल है। तो I hope ये पॉइंट आप समझ गए होंगे guys. So thank you for listening me.